यदि आप भूत पूर्सानिक एक सर्विसमेन है तो आपका स्वागत है हमारे इस यूटूब चैनल पे इस वीडियो मैं फ्रेंड्स आपको ओर ओपी टू से रिलेटेट काफी इंपॉर्टन जानकारी देने वाला हूँ लेकिन उससे पहले जदी आप इस चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें साथ ही साथ बेल का इकन को दबा दीजे फ्रेंड्स साथ ही मैं फ्रेंड्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वाट्सेप ग्रूप का लिंग मिल जाएगा उससे जाके आप जॉइन कर लिजे उससे फाइदा ये होगा कि आपको जॉब की नोटिफिकेशन तुरंद मिलेगी तो आईए देखते हैं क्या है न्यूज यहां पर साथ साथ यहां पर एक न्यूज निकल कर कहा रहा है कि केंदर सरकार को बड़ी रहत सुप्रीम कोट ने वन रैंक वन पेंसल मामले में बरकरार रखा सरकार का फैसला यानि इनका यहां पर कहने का मतलब यह है कि जैसा कि आपको पता है कि 2014-15 में ओर उपी का रिव यानि कि 2019 में जो है OROP 2 का revision होना था और वो काफी लंबा समय बीच चुका है अभी 2019 से 2022 आ चुका है और जो है OROP का पैसा या revision table अभी तक जारी नहीं किया गया है और सरकार के पास भी अब ज्यादा समय नहीं बचा हुआ है आपको बता दू कि सरकार के पास आखरी के 14 दिन लगबग बचे हुए है क्योंकि 15 दिसमबर लास्ट डेट है सुप्रीम कोट ने सरकार को यह रहट दिया था कि 15 दिसमबर तक सरकार कर सकती है क्योंकि जो हमारी केंज सरकार है उसने लगबग 3 मेहने 3 मेहने करते करते 9 मेहने कल एक्स्ट्रा समय ले लिया था सुप्रीम कोट से extension time ले लिया था कि हमें पैसा पेमेंट करने में काफी लेट हो रही है दिक्कत हो रही है इसलिए हमें समय दिया जाए जो समय 15 दिसंबर 2022 को खतम होने वाला जी हाँ तो 15 दिसंबर को जो खतम होगा समय उसके बाद यदि सरकार पेमेंट नहीं करती और जो पेमेंट है हमारा 2.57 फीटमेंट फैक्टर के हिसाब से अगर नहीं होता है तो यहाँ पर मेजर जनरल सद्बीर सिंग जी के द्वारा भी साफ साफ कह दिया गय है कि अब रुकने वाला कोई भी नहीं है जतना भी एक सर्विसमेन है वो सब मिल करके यहाँ पर कोट आफ कंटेम्ट का यहाँ पर केस सरकार के उपर दालेंगे और उसके बाद सरकार को किसी भी हालत में जो है ओर ओपी टू का पैसा देना ही होगा तो फ्रेफरेंस फिलाल वीडियो में इतना ही था यदि कोई और इंफर्मेशन निकल करके आती है ओर ओपी टू से रिलेटेड तो सबसे पहले आपको हमारे इस यूटूब चैनल पे मिल जाएगी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स